हेलो दोस्तों, welcome to tech with Biswa. तो भैया क्या हाल चाल है, सब बढ़िया। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं leverage के बारे में। तो कल मैं एनालिटिक्स चेक कर रहा था, काफ़ी सारे लोग हमारे चैनल पे बिगिनर्स हैं। भैया बिगिनर्स हो, फॉरेक्स में ट्रेडिंग कर रहे हो तो leverage के बारे में आप लोगों को पता तो रहना चाहिए, क्योंकि leverage को यूज़ करके आप काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट भी कमा सकते हो और काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी झेल सकते हो। तो उसके ऊपर बात करने वाले हैं और साथ ही साथ यहाँ पे leverage के थ्रू हमें क्या प्रॉफिट होता है, क्या नुकसान होता है, उसके बारे में बात करने वाले हैं। ब्रोकर्स लोगों को क्या फ़ायदा होता है उसके बारे में बात करने वाले हैं। और पूरा अवरेज आप बोल सकते हो कि भैया ट्रेडिंग कैसे करोगे leverage को यूज़ करके। और एक लास्ट में मेन चीज़ कि भैया कम मतलब ज़्यादा नुकसान ना हो, कम लॉस में हमें कैसे प्रॉफिट हम जनरेट कर सकते हैं, तो पूरा डिटेल में बात करेंगे। और भैया मैंने एक नया लिया है वाइट बोर्ड, तो थोड़ा सा सेटअप उल्टा सीधा है तो उसको इग्नोर करना। जो चीज़ें मैं बताने वाला हूँ अगर उसको फोकस करोगे तो आपको थोड़ा बहुत नॉलेज मिल सकता है। और कोई भी मिस्टेक आने पर मेरे को ज़रूर कमेंट करके बताना। तो चलते हैं सीधा वाइट बोर्ड के ऊपर। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो हम आ चुके हैं व्हाइट बोर्ड पे और पहले हम बात करेंगे leverage के बारे में। दूसरे स्टेप में हम बात करने वाले हैं forex trading में आपको ब्रोकर्स हाई leverage क्यों प्रोवाइड कर रहे हैं। यहाँ पे देखोगे एक्सनेस पे आपको वन is to two thousand तक का leverage मिलता है, जो कि सबसे हाई leverage है, ये एक्सनेस प्रोवाइड करता है। और तीसरे स्टेप में हम बात करेंगे Lot Size आप कैसे सिलेक्ट कर सकते हो अपने कैपिटल के हिसाब से। फॉर एग्जाम्पल काफ़ी सारे लोग जो बिगिनर्स है वो तो फिफ्टीन डॉलर या फिर ट्वेंटी डॉलर, हंड्रेड डॉलर के नीचे यहाँ पे कैपिटल उन लोगों का है, तो कितना Lot Size लेंगे तो उन लोगों का ज़्यादा लॉस नहीं होगा, कम लॉस में वो लोग प्रॉफिट कमा सकते हैं। यहाँ पे लास्ट में बात करेंगे इसमें क्या फ़ायदा क्या नुकसान है, ब्रोकर्स लोगों का क्या बेनिफिट्स है, यहाँ पे कैसे आप ट्रेडिंग करोगे, कम लॉस में आप ट्रेडिंग कर सकते हो, उसके ऊपर बात करने वाले हैं। तो गाइस पहले बात करेंगे leverage के बारे में कि leverage क्या होता है। यहाँ पे देखोगे leverage का मतलब ये है कि परचेसिंग पावर, यानी कि आप इसको ट्रेडिंग पावर भी बोल सकते हो। तो ये क्या है, फॉर एग्जांपल आपके पास सौ रुपये हो, लेकिन अगर आप फॉरेक्स मार्केट में या फिर स्टॉक मार्केट में जहाँ पे जाते हो तो वहाँ पे आपको एक मिल जाता है कि आप दस हज़ार रुपये तक खरीद सकते हो, तो उसको बोलते हैं परचेसिंग पावर। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल लेके आपको समझा देता हूँ, आप इसको काट देते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास यहाँ पे सौ रुपीज़ हो, तो यहाँ पे यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ है, तो यहाँ पे आपने एक leverage सेलेक्ट किया, जो कि यहाँ पे देख सकते हो वन इस टू हंड्रेड का आपने यहाँ पे leverage एक सेलेक्ट किया। तो यहाँ पे आपको कितने तक का आप खरीद सकते हो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लो, यहाँ पे टेन थाउजेंड रुपीज़ तक आप यहाँ पे खरीद सकते हो। तो यहाँ पे बोलते हैं परचेसिंग पावर। आपके पास अमाउंट कम है, फॉर एग्जांपल आपके पास बस टेन डॉलर है, तो आपने यहाँ पे leverage कितना सेलेक्ट किया, वन इस टू टेन, यहाँ पे वन इस टू टेन भी आप कर सकते हो। मैं एक एग्जांपल के लिए आपको समझा रहा हूँ, वन इस टू हंड्रेड आपने किया, तो यहाँ पे आपके पास अभी कितना आप खरीदने का आपके पास कैपेसिटी है, टेन थाउजेंड रुपीज़ तक। तो इसको बोलते हैं leverage. ठीक है, आगे आगे चल के मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि आप पूरा डिटेल में समझ पाओगे। तो यहाँ पे बात करते हैं कि आपका जो फॉरेक्स ब्रोकर्स है ये आपको हाई leverage क्यों प्रोवाइड कर रहे हैं। आप साइड में स्क्रीनशॉट देख सकते हो, एक्सनेस क्या प्रोवाइड कर रहा है मैं आपको बता देता हूँ।
यहाँ पे देखोगे एक्सनेस में क्या क्या leverage है, मैं आपको बताता हूँ। वन इस टू ट्वेंटी से लेके यहाँ पे one is to two thousand तक का आपको मिल जाता है, जो कि आप साइड में पूरा स्क्रीनशॉट देख सकते हो। तो यहाँ पे ये लोग इतना क्यों प्रोवाइड कर रहे हैं, आपको स्टॉक वाले इतना क्यों नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखोगे ना स्टॉक में यहाँ पे क्या होता है, नॉर्मली यहाँ पे मूवमेंट क्या होता है पर डे का, अगर आप स्टॉक में जाते हो तो टेन टू थर्टी परसेंट तक यहाँ पे मूवमेंट मिलता है स्टॉक्स में। अगर आप स्टॉक्स में यहाँ पे leverage की बात करो या फिर आप बोल सकते हो कि मार्केट में क्या मूवमेंट है, तो यहाँ पे मिल जाता है टेन टू थर्टी परसेंट। लेकिन यहाँ पे फॉरेक्स में कितना मिलता है, फॉरेक्स में भैया डेली का देखोगे तो हार्डली बस तीन से चार परसेंट, और चार परसेंट बहुत मुश्किल से मिलता है, ये इतने आसान से नहीं मिलता है, तो चार परसेंट बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे इसी के लिए फॉरेक्स में ज़्यादा आपको मिल जाता है, हाई leverage मिल जाता है आपको, क्योंकि यहाँ पे मूवमेंट आपको एक से चार परसेंट और चार परसेंट कभी कभार मिलता है, बहुत ये नहीं मिलता है, ठीक है। तो इसी के लिए फॉरेक्स वाले प्रोवाइड करते हैं हाई leverage, जिस लोग जिसके वजह से आप लोग कम पैसे में बहुत ज़्यादा खरीदने की आपके पास क्षमता हो, तो इसके लिए प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों यहाँ पे तीसरे स्टेप में बात करेंगे लॉट साइज के बारे में कि कैसे आप अपने कैपिटल के हिसाब से लॉट साइज सेलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपके पास यहाँ पे टेन डॉलर का कैपिटल है। काफ़ी सारे लोग जो बिगिनर्स होते हैं उनका हार्डली आप देखोगे कि बीस डॉलर से तीस डॉलर तक जाता है। तो यहाँ पे स्टार्टिंग आप कर सकते हो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन लॉट से। अगर आपके पास टू हंड्रेड डॉलर का कैपिटल है तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू ले सकते हो। ऐसा नहीं कि मैं आपको ये बोल रहा हूँ तो आप यही ले सकते हो और ज़ीरो पॉइंट टेन नहीं ले सकते हो या फिर वन लॉट नहीं ले सकते हो। देखो भैया, जितना ज़्यादा लॉट लोगे उतना ज़्यादा रिस्क भी है। मैं आपको लो रिस्क में बता रहा हूँ कि आपका ज़्यादा नुकसान ना हो, तो उसके हिसाब से आप अपने हिसाब से जो भी है लॉट साइज सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपके पास थाउजेंड डॉलर का कैपिटल है तो आप ज़ीरो पॉइंट टेन लॉट से स्टार्ट कर सकते हो। अगर टेन थाउजेंड डॉलर का कैपिटल है तो वन लॉट से आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। जे ऐसे देख सकते हो पूरा स्क्रीन पे। अगर बोलोगे तो इसका पूरा मैं इमेज वगैरह बना के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा ताकि आप लोग पूरा चेकआउट कर सको। तो ये रहा पूरा लॉट साइज़, आप अपने हिसाब से लॉट साइज़ सिलेक्ट कर सकते हो। तो अभी बात करते हैं इसका फ़ायदा क्या है, नुकसान क्या है। अभी देखो फ़ायदे के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग से जो वीडियो स्टार्ट करने से पहले बताया था, तो यहाँ पे आपके पास हंड्रेड रुपीज़ का कैपिटल था, तो आपके पास अभी हंड्रेड डॉलर का हंड्रेड रुपीज़ का कैपिटल था, तो आप यहाँ पे कितने रुपीज़ तक परचेज कर सकते हो, टेन थाउजेंड रुपीज़ तक, जो कि ये अमेजिंग बात है। इसमें फ़ायदा बहुत ज़्यादा है, लेकिन नुकसान कहाँ पे। अभी देखो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया कि आ, मैं हाई leverage पे काम करना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने one is to two thousand पे लेना स्टार्ट किया, तो यहाँ पे मेरे को तो ज़्यादा प्रॉफिट है, तो ज़्यादा प्रॉफिट है तो ज़्यादा लॉस भी है। अभी देखो मार्केट अगर आपके अगेंस्ट में चला जाता है तो आपको उसके हिसाब से नुकसान, मतलब अलग लेवल का नुकसान होने वाला है। तो ये चीज़ों को ध्यान में रखो। तो ये था मतलब फ़ायदे नुकसान। अभी ब्रोकर्स का क्या बेनिफिट्स है, अभी देखो ब्रोकर्स का बेनिफिट उसमें है, अगर आपका मार्केट आपके अगेंस्ट में जा, नहीं जाता है, मार्केट आपके फेवर में जाता है, तो आपको आपने जितना रुपीज़ कमाए यहाँ पे, जितना डॉलर आप यहाँ पे अर्निंग कर रहे हो, तो उसका एक कमीशन मिलता है ब्रोकर को। तो बस ब्रोकर को इतना ही फ़ायदा है और कुछ नहीं है। अभी आप जितना लॉस करोगे उतना उसको फ़ायदा है।
अभी फॉर एग्जांपल हंड्रेड डॉलर का आपने नुकसान झेला तो ये भैया हंड्रेड डॉलर जाएगा ब्रोकर को। तो ये रहा ब्रोकर का फ़ायदा और ब्रोकर का और कुछ फ़ायदा नहीं है। अभी लास्ट में ये बात करेंगे हाउ टू ट्रेड, आप कैसे ट्रेडिंग कर सकते हो ज़्यादा लॉस ना किए। अभी देखो फॉर एग्जांपल मैंने आपको थोड़ी देर पहले Lot Size के बारे में बताया, आप इसको फॉलो करो। Lot Size के साथ साथ अगर आपका बजट है हंड्रेड डॉलर, ठीक है, तो हंड्रेड डॉलर का आप यहाँ पे ट्रेड, मैं इसको पूरा मिटा देता हूँ यहाँ पे, इतना आपको समझ में आ जाएगा पूरा डिटेल में। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल आपके पास कितना है अभी कैपिटल, हंड्रेड डॉलर का कैपिटल है। तो यहाँ पे आपने एक leverage सिलेक्ट किया ज़ीरो पॉइंट, आप यहाँ पे ज़ीरो इस टू टेन का सिलेक्ट किया leverage. तो आपके, आपके पास यहाँ पे परचेसिंग पावर कितना है अभी, थाउजेंड डॉलर का आप यहाँ पे परचेस कर सकते हो। तो यहाँ पे इतना रहा आपका परचेसिंग अमाउंट, ये रहा आपका leverage और ये रहा आपका कैपिटल। तो भैया लॉ हमेशा स्टॉप लॉस लगाओ कि हंड्रेड डॉलर पे जैसे ही आ जाता है, अगर आपने देख रहे हो कि मार्केट आपके अगेंस्ट में जा रहा है तो भैया स्टॉप लॉस लगा दोगे तो आपका हंड्रेड डॉलर पे ख़त्म हो जाएगा। तो उतना नुकसान होगा जितना आप स्टॉप लॉस लगाओगे। तो स्टॉप लॉस हमेशा इस्तेमाल करो। तो I hope कि leverage के ऊपर मैंने पूरा डिटेल में बता चुका हूँ। अगर कोई भी डाउट वगैरह, कोई भी क्वेरी रहता है, आप लोग मेरे को कमेंट करके बता सकते हो। या लास्ट में इतना बोलूँगा कि अभी के टाइम पे आप सभी को पता है आरबीआई के गाइडलाइंस के बारे में। अभी फ़िलहाल तो बैन का न्यूज़ नहीं आया है, लेकिन नोटिस तो आ चुका है। अगर आप फेमा के एक्ट को वायोलेट करते हो तो उसके वजह से आपको फ़ाइन भी लग सकता है और आपको जेल भी हो सकता है। तो इन चीज़ों को वायोलेट बिल्कुल भी मत करो, मैंने ऑलरेडी सारे तरीका बता चुका हूँ। तो अगर उसके बाद भी कोई भी क्वेरी है तो आप लोग मेरे को कमेंट करके बताओ। और एक चीज़ है कि leverage के बारे में मैं ऑलरेडी पूरा डिटेल में बता चुका हूँ, और कोई भी मिस्टेक रह गया हो आप मेरे को ज़रूर कमेंट करके बताओ। तो और नेक्स्ट वीडियो आप किस पे देखना चाहते हो उसके बारे में बता सकते हो। और काफ़ी सारे लोगों का कमेंट ये रहता है कि भैया एक्सनेस पे आप काम करते हो क्या? मैं एक्सनेस में काम करता हूँ, एक्सनेस में ट्रेडिंग करता हूँ, लेकिन मैं Deposit करता हूँ U S D T T R C twenty method से। तो मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, अगर देखना है तो आई बटन पे सारा लिंक से जाके देख सकते हो। और वीडियो पसंद आने पर एक छोटा सा लाइक कर देना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।